दोस्तों, आज का ये वीडियो एक खास मकसद से बनाया गया है। ये वीडियो खास करके उन लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है जिनके बच्चे दिल की बीमारी का शिकार हैं और पैसा नहीं होने के कारण इलाज नहीं करवा पा रहे हैं। हम बात कर रहे हैं श्री सत्य साई संजीवनी hospital पलवल की। ये hospital हरियाणा के पलवल के भगोला में स्थित है, जो कि दिल्ली से आपको 55 किलोमीटर की दूरी पर पड़ेगी। दोस्तों, श्री सत्य साई संजीवनी ट्रस्ट का दिल इतना बड़ा है कि ये सिर्फ बच्चों के लिए ही धड़कता है। वैसे तो देखो, श्री सत्य साई संजीवनी ट्रस्ट का देश में कई सारे hospital हैं, जैसे बेंगलुरु में है, रायपुर में है, हरियाणा के पलवल में है, आंध्र प्रदेश में है, महाराष्ट्र में है और भी कई सारी जगहों पर है। दोस्तों, ये हमारे देश में एकमात्र ऐसी अस्पताल है जो लोगों के लिए वरदान साबित हो रहे हैं। दोस्तों, इस अस्पताल में न सिर्फ बीमार बच्चों के लिए दवाई बल्कि इलाज, सर्जरी, हर एक चीज फ्री में दी जाती है। साथ ही बीमार बच्चों के साथ में आने वाले उसके माता पिता, उसके भाई बहन जो भी आते हैं, उनके रहने, खाने पीने का इंतजाम भी फ्री में की जाती है। वैसे तो इस अस्पताल की स्थापना 2016 में ही हुई थी और इस अस्पताल में न सिर्फ भारत के मरीज बल्कि हमारे पड़ोसी देश जैसे बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, पाकिस्तान, अफगानिस्तान जैसे देशों से भी बड़ी संख्या में मरीज आते हैं। दोस्तों, यहाँ अस्पताल में मरीजों की भीड़ को देखते हुए भारत की पहली जीनोमिक्स लैब भी बनवाया गया है, जिसका उद्देश्य ये है कि रोग के पैटर्न का स्टडी करना। दोस्तों, श्री सत्य साई संजीवनी ट्रस्ट का एक नियम है कि इसके यहाँ पर कोई जाति, धर्म, राष्ट्रीयता देखकर ट्रीटमेंट नहीं की जाती है। चाहे आप कोई भी धर्म से हो, वहाँ पर सब बराबर है, क्योंकि उनका मानना है कि बच्चे ही तो भगवान हैं। दोस्तों, इस अस्पताल की एक और खास बात यह है कि इस अस्पताल में एक भी कैश काउंटर नहीं है। यहाँ पर सभी सुविधाएं फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, यानी आपको एक रुपये भी खर्च करने की जरूरत नहीं है। यहाँ सभी तरह के अत्याधुनिक और बेहतरीन तरह के मशीनें और कई प्रकार के इक्विपमेंट्स भी मौजूद हैं। यहाँ तक कि जो सुविधाएं इस अस्पताल में हैं वो बड़े-बड़े सुपर स्पेशलिटी hospital में भी नहीं मिलेगी। इस अस्पताल के अंदर साफ सफाई का भी बहुत ज्यादा ध्यान रखा जाता है। दोस्तों, यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट इतनी सुविधाएं और इलाज होने के कारण यहाँ पर आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी और भारत के पूर्व क्रिकेटर श्री सचिन तेंदुलकर ने यहाँ पर विजिट करके मरीजों से बात करके उनका मनोबल बढ़ाया और इस अस्पताल का काफी सराहना भी किया। दोस्तों, अगर आपको भी आपके बच्चों के दिल से संबंधित कोई भी इलाज करवाना है तो बिना देर के पहुंच जाइए श्री सत्य साई संजीवनी hospital पलवल में। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके मन में कुछ तो चल रहा होगा, कोई क्वेश्चन होगा, कोई क्वेरीज होगी, तो नीचे कमेंट्स बॉक्स में जरूर लिखना। मैं आपके कमेंट्स जरूर पढ़ूंगा और उसका रिप्लाई भी करूंगा। बाकी ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। Thank you so much for watching this video. Stay safe, stay healthy. जानकार बने, स्वस्थ रहें, सतर्क रहें।